नमस्कार, मैं योगेश आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। तो आप सभी को पता है Bstc 2023 की जो आपके फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। 10 जुलाई से आपकी जो Bstc की जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। अब आप सभी को पता है अगर आप कोई भी एग्जाम, कोई भी भर्ती की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो सबसे पहले आपको उसका सिलेबस मालूम होना चाहिए। यानी अगर आप कोई भी शहर जा रहे हो, ठीक है, मान लीजिए आप जयपुर जा रहे हो, ठीक है, तो अगर आप जयपुर जा रहे हो तो आपको सबसे पहले जयपुर का रास्ता मालूम तो होना चाहिए ना। अगर आपको रास्ता मालूम नहीं है तो आप कैसे जाओगे, मुझे ये बताओ। उसी प्रकार से अगर आप कोई भी भर्ती या फिर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो सबसे पहले उसका सिलेबस मालूम होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको सिलेबस मालूम नहीं है तो आप कैसे तैयारी करोगे, मुझे ये बताओ। अब मुझे पता है आप Bstc की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, आप क्या कर रहे हो, Bstc की तैयारी कर रहे हो, तो आपको Bstc का सिलेबस मालूम है तो, तो आप अच्छे तरीके से तैयारी कर लोगे 400 नंबर की। अगर आपको सिलेबस मालूम नहीं है तो आप 400 नंबर की तैयारी मुझे बताओ कैसे करोगे, क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है कौन से सब्जेक्ट आएंगे, कौन से प्रश्न आएंगे, कौन से टॉपिक से प्रश्न आएंगे, कौन सी चीज़ आएगी, कौन सी चीज़ नहीं आएगी, तो उसके सिलेबस के अलावा आप कैसे तैयारी कर पाओगे। तो आज हम इस वीडियो में यही चर्चा करेंगे कि जो Bstc 2023 का जो आपका सिलेबस है, ठीक है, वो क्या रहने वाला है, ठीक है। सिलेबस के बारे में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से सब्जेक्ट है, किस सब्जेक्ट से कितने प्रश्न आते हैं, कौन सा सब्जेक्ट कितने नंबर का है, किस टॉपिक से कितने प्रश्न आते हैं, कितने नंबरों के आते हैं, कौन सा सब्जेक्ट हमें ज़्यादा पढ़ना है, कौन सा कम पढ़ना है, किस सब्जेक्ट में ज़्यादा ध्यान देना है, किस पे कम ध्यान देना है, कौन से सब्जेक्ट का है वो कितने नंबर का है, वो डिटेल्स है वो देखने वाले हैं। यानी ये वीडियो आपका सिलेबस का रहेगा, एकदम फुल डिटेल सिलेबस मैं आपको बताऊंगा। जैसे आप मान लो कि रीजनिंग आपकी सब्जेक्ट में, तो रीजनिंग में कौन कौन से टॉपिक आएंगे, जैसे जीके है तो जीके में कौन कौन से टॉपिक आएंगे, यानी एकदम फुल डिटेल से मैं आपको सिलेबस बताने वाला हूँ। ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को कंप्लीट देखना। और मैं सिलेबस के आधार पर कैसे पढ़ रहा हूँ वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। मैं सिलेबस में कौन कौन से टॉपिक पे ज़्यादा ध्यान दे रहा हूँ, कौन से सब्जेक्ट को ज़्यादा पढ़ रहा हूँ वो भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैं भी इस बार Bstc की तैयारी कर रहा हूँ, आपको पता है, ठीक है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता देता हूँ, अगर आप चैनल Study Alert पे सबसे पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि Study Alert चैनल आपका Bstc को समर्पित चैनल है। और यहाँ पे मैं जैसे तैयारी कर रहा हूँ, मैं जैसे Bstc की जो तैयारी कर रहा हूँ, Bstc में कौन से टॉपिक पढ़ रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, एग्जाम के लिए क्या कुछ कर रहा हूँ, वो सारी अपडेट्स है वो आपको यहाँ पे मिलेगी। प्लस मेरे जो जितना भी कंटेंट है वो आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, मेरी क्लासेज मिलेगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और देखो एक मेरी बात ध्यान से सुन लेना, अगर आपको पिछले 15 सालों के पेपर चाहिए, ठीक है, और अगर आपको राजस्थान जीके के नोट्स चाहिए, मेरी बात ध्यान से सुन लो भाई, अगर आपको 15 सालों के पेपर चाहिए प्लस नोट्स चाहिए जीके के, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, कल्चर, इनके नोट्स चाहिए, तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, ठीक है। व्हाट्सएप पे मैसेज किन नंबर पे करना है आपको, एक सेकंड में आपको नंबर बता देता हूँ, क्योंकि आपको पता है अगर आप मैसेज करोगे तो आपके पास नंबर होने चाहिए ना, तो नंबर आप लिख लो यहाँ पे नब्बे चौबीस इकतीस अड़चास अट्ठावन, ठीक है। इन पर आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर देना, आप Bstc स्टूडेंट के नाम से व्हाट्सअप मैसेज कर देना, आपको नोट्स प्लस पंद्रह सालों के पेपर है और एक आपकी जो हिंदी ग्रामर की बुक है ना कक्षा नौ से बारह की, उसकी जो पीडीएफ है, ये सभी कैंडिडेट आपको व्हाट्सअप ग्रुप पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। नंबर नोट कर लो एक बार, नब्बे चौबीस इकतीस अड़चास अट्ठावन, यानी nine zero two four three one four eight five eight पे मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर देना। और चैनल को सब्सक्राइब मेरे हिसाब से आपने कर लिया होगा, अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, सिलेबस के ऊपर हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है, कि सिलेबस आपका किस हिसाब से रहेगा। देखो आपको पता है Bstc की जो फॉर्म है उसकी डेट है वो आ गई है, दस तारीख से आपकी जो फॉर्म है वो शुरू कर दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद में सिलेबस का डाउट है तो सिलेबस देख लेते हैं। देखो सबसे पहले आपको पता है Bstc का जो पेपर है वो आपको पता है कितने नंबर का होता है, थोड़ा सा आपको बता देता हूँ मैं आपको, क्योंकि आपको पता है काफ़ी सारी Bstc में सौ में से सत्तर परसेंट ऐसे विद्यार्थी होते हैं जो पहली बार एग्जाम देते हैं, सीधा बारहवीं पास करके आते हैं, ठीक है। तो आपको पता है Bstc में पेपर कितने नंबर का आता है, छह सौ नंबर का आपका पेपर आता है। कितने नंबर का आता है गुरुजी, छह सौ नंबर का आपका Bstc का पेपर आएगा। क्वेश्चन कितने आएंगे, क्वेश्चन आपको पता है दो सौ क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर आएंगे। कितने क्वेश्चन आएंगे, दो सौ क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आएंगे। प्रत्येक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का होगा, तो टोटल आपका नंबर कितने नंबर का पेपर हो गया, छह सौ नंबर का हो गया, ठीक है। दो सौ क्वेश्चन आएंगे, प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, टोटल कितना हो गया, छह सौ नंबर का पेपर हो गया, ठीक है। देखो सबसे पहले एक बात ये भी ध्यान रख लेना, नेगेटिव आपकी मार्किंग नहीं है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, सारे के सारे क्वेश्चन अटेंड करने हैं। और ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव टाइप यानी बहुवैकल्पिक प्रश्न, ठीक है, एमसीक्यू टाइप के प्रश्न आपके आने वाले हैं, ठीक है। तो उसके बाद हम यहाँ पे पेपर पैटर्न है वो तो देख लिया, अब आप सिलेबस देख लेते हैं। देखो सिलेबस आपका कुछ इस हिसाब से रहेगा। Bstc का जो सिलेबस है वो हमेशा सेम ही रहता है, हर साल सेम रहता है, कुछ भी बदलाव इसमें नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे देखो आप, हाँ यहाँ पे आप देख लो, सबसे पहले आपका यहाँ पे एक तरफ खंड नाम दिया गया है, एक तरफ यहाँ पे आपके विषय दिए गए हैं, प्रश्नों की संख्या दी गई है, अंक दिए गए हैं, ठीक है। इस हिसाब से आपको पता है यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले हम खंड नंबर ए की बात कर लेते हैं, ठीक है। खंड नंबर ए में देख लेते हैं क्या आएगा। देखो खंड नंबर हमारा ए है, ठीक है, सॉरी ए, ठीक है, खंड नंबर ए है ना, उसमें क्या है, मानसिक योग्यता यानी रीजनिंग। खंड नंबर ए में क्या है, रीजनिंग है, ठीक है। यहाँ पे देखो रीजनिंग में प्रश्नों की संख्या कितनी है, पचास है, ठीक है। कितने प्रश्न आएंगे रीजनिंग के, पचास प्रश्न आएंगे। आगे फुल डिटेल्स भी सिलेबस देखेंगे, ठीक है। लगभग बीस मिनट का वीडियो होगा, उसमें आपको कंप्लीट सिलेबस बताएगा। रीजनिंग में कौन कौन से टॉपिक आएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा, कैसे पढ़ना है, कौन से टॉपिक को तैयार करना है, मैं कैसे तैयार कर रहा हूँ वो भी बात बताऊंगा। लेकिन वीडियो को धीरे धीरे कंप्लीट देखो, क्योंकि सब्र रखना है, सब्र का फल हमेशा मीठा होता है, ठीक है। तो खंड नंबर ए में क्या आएगा आपका, मानसिक योग्यता यानी रीजनिंग आएगा, ठीक है। रीजनिंग के प्रश्नों की संख्या कितनी रहेगी, एक सेकेंड में आपको यहाँ पे थोड़ा सा विस्तार से बता देता हूँ, ठीक है। हाँ तो रीजनिंग में आप देखो एक सेकंड, प्रश्नों की संख्या आपकी पचास रहने वाली है, ठीक है। और अंक आपकी रीजनिंग यानी रीजनिंग कितने नंबर की आएगी, डेढ़ सौ नंबर की आएगी, यानी पचास आपकी संख्या है प्रश्नों की, डेढ़ सौ नंबर की रीजनिंग आएगी, यानी प्रत्येक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का हो गया, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए हमारा खंड नंबर ब, ठीक है। खंड नंबर ब में देखिए आप कौन सा सब्जेक्ट है, खंड नंबर ब। तो खंड नंबर ब में एक सेकेंड, खंड नंबर ब में आपका कौन सा है? खंड नंबर ब में आपका राजस्थान की सामान्य जानकारी यानी राजस्थान जीके है, ठीक है। खंड नंबर ब को देखिए, खंड नंबर ब में क्या है? राजस्थान जीके, ठीक है, राजस्थान जीके है। तो राजस्थान जीके के प्रश्नों की संख्या कितनी है? वही सेम की सेम पचास है और अंक कितने हैं? डेढ़ सौ है, ठीक है, यानी पचास क्वेश्चन आएंगे, डेढ़ सौ अंक की होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर का आपका रहने वाला है, सेम रीजनिंग की तरह है, ठीक है। उसके बाद खंड नंबर छह देखिए आप, ठीक है, कौन सा खंड देखिए, खंड नंबर छह देखिए आप। खंड नंबर छह में क्या है आपका? शिक्षण अभिक्षमता यानी टीचिंग एप्टीट्यूड, जिसे हम क्या बोलते हैं, शिक्षण अभिरुचि भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? शिक्षण अभिरुचि भी बोलते हैं। तो उसमें प्रश्नों की संख्या कितनी रहेगी? प्रश्नों की संख्या आपकी रहेगी पचास, ठीक है। और कि, कितने नंबर की होगी शिक्षण अभिरुचि? डेढ़ सौ नंबर की होगी, यानी प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये भी आपकी खंड ए और ब की तरह सेम है, ठीक है। एक बार यहाँ पे थोड़ा सा खंड ए ब स को एक, एक बार ध्यान से समझ लो भाई, ठीक है। खंड ए, ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुन लो एक सेकेंड, मैं आपको थोड़ा सा डिटेल से समझा देता हूँ। हाँ, खंड ए, खंड ब, खंड स, तीनों की तीनों सेम है, ठीक है, तीनों की तीनों क्या सेम है। प्रत्येक खंड में पचास क्वेश्चन है, प्रत्येक खंड में डेढ़ सौ नंबर, प्रत्येक खंड डेढ़ सौ का है, यानी ये तीनों खंड है, इनमें पचास क्वेश्चन है प्रत्येक खंड में, और प्रत्येक ही खंड आपका डेढ़ सौ नंबर का है, यानी ये तीनों खंड है ये एकदम सेम है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, जीके रीजनिंग शिक्षण अभिरुचि तीनों सेम है, तीनों में पचास, जैसे पचास जीके आएगा, पचास ही रीजनिंग आएगी, पचास ही शिक्षण अभिरुचि आएगी, ठीक है, तीनों सेम है, तीनों ही डेढ़ सौ की है, जीके डेढ़ सौ, रीजनिंग डेढ़ सौ, शिक्षण अभिरुचि डेढ़ सौ, ठीक है। ये जो तीनों खंड है ये सेम हो जाएंगे, और ये तीन खंड है ये आपके साढ़े चार सौ नंबर का हो गया, ठीक है। ये तीनों खंड है ना ए बी स है, ये तीनों खंड आपके चार साढ़े चार सौ नंबर का हो गया, और ये तीन खंड आपके डेढ़, तीन खंड में आपके डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे, ठीक है। तीन खंड में कितने प्रश्न आएंगे? डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे, और तीन खंड आपका कितने का हो गया? साढ़े चार सौ का हो गया, ठीक है। यहाँ तक तो मेरे हिसाब से आपकी बात समझ में आ गई है, यहाँ तक तो मुझे पता है कन्फर्म आपकी बात समझ में आ गई है। अगर आप ट्वेल्थ भी पास करके आए हो ना, फिर भी आपको ये बात तो समझ में आ गई है, ठीक है। उसके बाद जो खंड द है ना, इसको थोड़ा सा समझना जरूरी है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको समझना क्या है गुरुजी, जरूरी है। खंड नंबर the को एकदम अच्छे से समझ लेना, फिर बोलोगे कि हमने तो गलत फील कर दिया, वो कर दिया, तो इसको एक बार ध्यान से समझ लो, क्योंकि ये समझना जरूरी है। मैं थोड़ा सा यहाँ पे कलर चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। हाँ, तो इसको समझ लो, ये देखो खंड नंबर द, ये देख लो भाई, ये आपका खंड नंबर द है। अब आपकी समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि जो ए बी स खंड था ना, उसमें तो एक एक सब्जेक्ट था, ठीक है, और समझ में भी आ रहा था। अब इसमें तीन पार्ट दे रहे हैं, फर्स्ट सेकंड, तीन सब्जेक्ट दे रखे हैं, आपको कुछ समझ में नहीं। जैसे खंड ए में रीजनिंग था, सिर्फ एक सब्जेक्ट था, तो उसमें समझ में आ गया कि खंड ए पचास क्वेश्चन का है, डेढ़ सौ नंबर आएगा। खंड ब था जीके का था, उसमें भी समझ में आ गया कि पचास क्वेश्चन आएंगे डेढ़ सौ नंबर के। खंड स था वो शिक्षण अभिरुचि, शिक्षण अभिरुचि का था, उसमें भी समझ में आ गया कि पचास क्वेश्चन आएंगे डेढ़ सौ नंबर की आएगी, ठीक है। यहाँ तक तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं थी, लेकिन खंड द है इसको थोड़ा सा समझो, क्योंकि बाद में आप गलती कर दोगे, फॉर्म भरते टाइम आप गलती कर दोगे, और जो खंड द है वो उसमें आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। अगर आप ट्वेल्थ पास करके हो तब भी आपको समझ में नहीं आएगा, अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है तब भी आपकी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें तीन सब्जेक्ट डाल रखे हैं। कितने सब्जेक्ट डाल रखे हैं? तीन सब्जेक्ट डाल रखे हैं। देखो सबसे पहले कौन सा सब्जेक्ट है, मैं थोड़ा सा यहाँ पे विस्तार से समझ देता हूँ। देखो सबसे पहले आपका कौन सा सब्जेक्ट दिखा रखा है? अंग्रेजी, ठीक है। सबसे पहले क्या है? अंग्रेजी। और सेकंड पे क्या है? संस्कृत, ठीक है। और थर्ड पे क्या है? हिंदी। यानी तीन सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं। और इसमें क्या दे रखा है? अंग्रेजी में कितनी क्वेश्चन दे रखे हैं, प्रश्नों की संख्या कितनी है? बीस। एक सेकेंड, अंग्रेजी में प्रश्नों की संख्या कितनी है? बीस। संस्कृत में प्रश्नों की संख्या कितनी है? तीस। हिंदी में प्रश्नों की संख्या कितनी है? तीस, ठीक है। हिंदी कितने नंबर की आएगी? सॉरी इंग्लिश कितने नंबर की आएगी? बेसिक सी बात है, अगर बीस क्वेश्चन है तो साठ नंबर की आएगी, ठीक है। और संस्कृत नब्बे की और हिंदी नब्बे की, ठीक है। यानी ये आपके नंबर कितने हैं? इंग्लिश साठ, संस्कृत नब्बे और हिंदी नब्बे, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि सर जी आपने तो हमें बताया था कि पेपर 600 नंबर का होगा और यहाँ पे तो अगर हम टोटल करें तो ये तो पेपर हमारा जा रहा है कितने का? ये पेपर तो सर हमारा 690 का जा रहा है। कितने का जा रहा है? अरे गुरुजी ये तो 690 का हो रहा है, टोटल काउंट करें। अरे ये 690 का नहीं होगा, ठीक है। आप सोच रहे हो कि दो सौ तीस क्वेश्चन तो सर 230 हो रहे हैं टोटल अगर हम इनको काउंट करें, और नंबर हमारे छह सौ नंबर छह सौ दो नब्बे नंबर का पेपर हो रहा है और क्वेश्चन हमारे 230 आ रहे हैं, ठीक है। यानी टोटल 230 क्वेश्चनों का पेपर हो रहा है और पेपर है वो छह सौ नब्बे नंबर का हो रहा है। अरे ऐसी बात नहीं है, ठीक है। ये जो काउंट है ये देखो मैंने तो एकदम सही बताया छह सौ का ही होता है, यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगा के समझो, ठीक है। छह सौ का ही पेपर होगा, दो सौ क्वेश्चन आएंगे, दो सौ तीस क्वेश्चन नहीं आएंगे, छह सौ नंबर नब्बे नंबर का पेपर नहीं होगा, ओनली छह सौ नंबर का पेपर होगा, ठीक है। हाँ, और दो सौ क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा समझो भाई, ठीक है। एक बार आप वापस समझो, खंड नंबर दो को है उसको समझो, मैं समझा देता हूँ आपको, ठीक है, क्योंकि आपको पता है तीन खंड तो आपकी समझ में आ गई, ठीक है। अब ये खंड है इसको समझो। इसमें देखो सबसे पहले पार्ट है ना, खंड द में तीन पार्ट होते हैं, ठीक है। उसमें से दो हमें चूज करने होते हैं, कितने को चूज करने होते हैं? दो, सॉरी एक चूज करना होता है, ठीक है। खंड द में तीन पार्ट है, उसमें से एक चूज करना होता है। देखो सबसे पहले अंग्रेजी है ना, सबसे पहले खंड द में अंग्रेजी पार्ट वन है ना, ये कंपलसरी है, ये कंपलसरी है, ये जीके रीजनिंग शिक्षण रुचि की तरह कंपलसरी है। जैसे जीके रीजनिंग शिक्षण रुचि के पचास पचास क्वेश्चन आने कंपलसरी है ना, वैसे ही अंग्रेजी के बीस क्वेश्चन आने कंपलसरी है, ये ध्यान रख लेना भाई, ठीक है। इसके बीस क्वेश्चन आएंगे, ये पार्ट आपका क्या हो गया गुरुजी, कंपलसरी हो गया, तो हम इसको क्या कर देते हैं, हटा देते हैं, ठीक है। चलो इसको क्या कर देते हैं, यहाँ पे हम अलग करेंगे। एक सेकंड, थोड़ा सा मैं एकदम अच्छे तरीके से आपको विस्तार से समझाऊंगा, ठीक है। जो एकदम अच्छे तरीके से समझ लेगा ना उसको तो कहीं पे भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। जो इस खंड को अच्छे तरीके से पढ़ लेगा ना तो उसकी तैयारी भी एकदम शानदार होगी और उसको दिक्कत भी कहीं पे नहीं आएगी, ठीक है। ये हमारा हो गया खंड नंबर दस, ठीक है। अब इसमें हम किस पार्ट को कौन से को अलग, अलग कर देते हैं, पार्ट नंबर एक को अलग कर देते हैं क्योंकि ये कंपलसरी है, ठीक है। चलो एक सेकेंड, ये लो, ये हमारा पार्ट अलग हो गया, ठीक है। अलग हो गया क्या, एक सेकंड सर वापस कर दो, ये लो, ये लो, चलो अंग्रेजी का पार्ट है ये हमारा अलग हो गया, ठीक है। अब हम जो पार्ट सेकंड और थर्ड है उसमें समझते हैं, क्योंकि ये समझने योग्य बात है, ठीक है। तो इसमें देखो 170 क्वेश्चन है ना बीएसटीसी में, वो तो आपकी कंपलसरी है, यानी 170 क्वेश्चन तो आपकी चाहे आप अंग्रेजी सॉरी चाहे आप संस्कृत से करो तो भी आएंगे, अगर आप हिंदी से करो तो भी आएंगे, ठीक है। 170 क्वेश्चन कंपलसरी है जीके, रीजनिंग, शिक्षण वृत्ति और अंग्रेजी के, ठीक है। और बाकी के जो 30 क्वेश्चन है ना उसमें क्या होता है, अगर आप बीएसटीसी संस्कृत से करना चाहते हो, संस्कृत डिप्लोमा करना चाहते हो तो आपकी संस्कृत के 30 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तब आपके किस किस क्वेश्चन आएंगे, तब आपकी संस्कृत के क्वेश्चन आने वाले हैं, ध्यान रखना भाई। अगर आप बीएसटीसी संस्कृत से करना चाहते हो तो आपके संस्कृत के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और अगर आप बीएसटीसी हिंदी से करना चाहते हो तो आपकी बीएसटीसी के में तीस क्वेश्चन हिंदी के आएंगे, ठीक है। हाँ, तो 170 क्वेश्चन कंपलसरी है। अगर आप संस्कृत से करना चाहते हो तो 30 क्वेश्चन आपके संस्कृत के आ जाएंगे, अगर आप हिंदी से करना चाहते हो तो आपके 30 क्वेश्चन हिंदी से आ जाएंगे, ठीक है। तो खंड नंबर द है, इसमें देख लो अंग्रेजी एक कंपलसरी है, और अगर आप संस्कृत से कर रहे हो तो अंग्रेजी के साथ आपके देखो खंड नंबर द है, उसमें क्या होता है आपको पता है, खंड नंबर ए बी से की तरह खंड नंबर द भी आपका 50 से क्वेश्चन का है, ठीक है, और 150 नंबर का है। कितने नंबर का है, 150 नंबर का है। उसमें क्या है कि 20 क्वेश्चन तो आपकी कंपलसरी है अंग्रेजी के। अगर आप संस्कृत से कर रहे हो तो संस्कृत के दे दिए जाएंगे 30 क्वेश्चन आपके, तो टोटल 50 हो जाएंगे। अगर आप हिंदी से कर रहे हो तो इंग्लिश के साथ 20 क्वेश्चन के साथ 30 क्वेश्चन आपके हिंदी के दे दिए जाएंगे, तो आपके 50 हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ तक मेरे हिसाब से आपकी बात समझ में आ गई है, ठीक है, यहाँ तक आपकी बात समझ में आ गई है। अंग्रेजी कंपलसरी, अंग्रेजी के साथ संस्कृत ले लो या फिर हिंदी ले लो। अगर संस्कृत ले रहे हो तो संस्कृत के 30 क्वेश्चन आपकी अंग्रेजी के साथ आ जाएंगे, अगर हिंदी ले रहे हो तो जो अंग्रेजी के साथ हिंदी के आ जाएंगे, ठीक है, संस्कृत के नहीं आएंगे, ठीक है। और अगर संस्कृत ले रहे हो तो हिंदी के नहीं आएंगे, संस्कृत के आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो एक कंपलसरी है अंग्रेजी, और इन दो में से संस्कृत और हिंदी लैंग्वेज में से मैं आप एक लैंग्वेज एक लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इस हिसाब से आपके चारों खंड है वो डेढ़ सौ नंबर के हैं, सभी खंड डेढ़ से डेढ़ सौ नंबर के हैं और सभी खंड में पचास पचास क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। यहाँ तक आपकी बात समझ में आ गई है। अब हम जो नेक्स्ट बात है वो देख लेते हैं पाठ्यक्रम की, यानी सिलेबस की डिटेल से कि सिलेबस आपका किस हिसाब से है, ठीक है। सिलेबस देख लेते हैं। तो देखो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, सिलेबस देख रहे हैं। देखो आपको पता है सबसे पहले आपका कौन सा है यहाँ पे, सबसे पहले आपका मेंटल एबिलिटी यानी रीजनिंग है। क्या है, रीजनिंग। तो रीजनिंग में आपको पता है डेढ़ सौ नंबर की रीजनिंग आएगी और पचास क्वेश्चन आपकी रीजनिंग में आएंगे, ये बात तो आपको पता है, ठीक है। अब आप बोल रहे हो कि सर जी हमें सिलेबस एकदम विस्तार से बताओ। देखो इसमें क्या दे रखा है, पचास प्रश्न है, डेढ़ सौ दे रखे हैं, ठीक है। उसमें देखिए इसमें रीजनिंग में क्या बता रखा है, तार्किक योग्यता बता रखी है, दो वस्तुओं की आंशिक क्षमता बता रखी है, समरूपता बता रखी है, विविधीकरण बता रखा है, सम्मतता बता रखा है, विश्लेषण बता रखा है, तार्किक चिंतन, यानी कंप्लीट रीजनिंग आपकी आने वाली है इसमें, ठीक है। कंप्लीट रीजनिंग आपकी इसमें आएगी, कैसी आएगी वो और बता देता हूँ। जैसे देखो आपको पता है रीजनिंग में आपके टोटल अगर आप कोई भी बुक देख लो उसमें टोटल अगर टॉपिक की बात करें तो 20 टॉपिक आपके लगभग, ठीक है। रीजनिंग के इतने टॉपिक है, 20 टॉपिक है। तो बीस टॉपिक कौन कौन से हैं वो आपको तैयार करने वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इसमें तो सिर्फ ऐसे मेन मेन टॉपिक दे रखे हैं, जैसे अपनी तार्किक योग्यता दे रखी, जैसे तार्किक योग्यता के अंदर भी तीन चार टॉपिक होते हैं वैसे दे रखा है। तो मैं कंप्लीट एक एक टॉपिक आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपका एक तो टॉपिक है सादृश्यता, ठीक है। रीजनिंग में एक तो टॉपिक सादृश्यता है, उसको पढ़ लेना। एक आपका बेमेल को अलग करना, यानी तीन किसी न किसी प्रकार से समय एक अलग है उसको पढ़ लेना, ठीक है। जैसे आपको दे दे कि निम्नलिखित में से बेमेल को अलग कीजिए, जैसे आपको दे दिया यहाँ पे आप मान के समझो दे दिया आपको मुंबई दे दिया, ठीक है, और एक तरफ आपको यहाँ पे क्या दे दिया, यहाँ पे मान लो आप लखनऊ दे दिया, एक तरफ आपको जयपुर दे दिया, और एक तरफ आप मान लो यहाँ पे आपको कुछ भी शहर का नाम दे दिया, ठीक है, जैसे इंदौर दे दिया, क्योंकि आपको पता है बाकी तो तीन आपको पता है राजधानी है, इंदौर राजधानी नहीं है, वैसे हो जाएगा, ठीक है। या फिर आपको बोल दिया बेमेल को अलग करना है, झुंझुनू चूरू सीकर दे दिया, एक तरफ जयपुर दे दिया, तो जयपुर राजधानी है, ठीक है, और बाकी तीन जिले हैं तो वो अलग हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आपके इसमें आते हैं, ठीक है, तो इसको पढ़ लेना। उसके बाद देखो आपका एक है श्रृंखला परीक्षण, ठीक है, श्रृंखला है, उसमें आपको अल्फ़ाबेट से संबंधित भी पूछे जा सकते हैं, शब्द क्रम के हिसाब से भी पूछे जा सकते हैं और गणित के हिसाब से भी पूछे जा सकते हैं। और एक अंग्रेजी वर्णमाला है उसको पढ़ना है क्योंकि वो तो आता है, और एक रिश्ता संबंधी, ठीक है, उसको पढ़ना है। एक है क्रम परीक्षण, जैसे बाएं से ये स्थान है, दाएं से ये स्थान है, कितनी पंक्ति में है टोटल, वो आ जाएगा, ठीक है। एक वेनारिक आ जाएगा, ठीक है, एक आपका आ जाएगा यहाँ पे घन घनाभ आ जाएगा, एक घड़ी आ जाएगा, एक कैलेंडर आ जाएगा, एक मैट्रिक्स आ जाएगा, एक आकृतियों गिनना आ जाएगा, एक दिशा आ जाएगा, एक आयु संबंधी है टॉपिक वो भी आ जाएगा। यानी रीजनिंग की ये आपकी मेन मेन टॉपिक है, ठीक है। इस हिसाब से आपकी रीजनिंग के लगभग अगर हम जोड़ें तो पंद्रह से बीस टॉपिक है, ठीक है, मैंने बता दिया आपको। और पंद्रह से बीस टॉपिक ये पढ़नी है, प्लस आपको जो मैथ्स के कुछ चार पांच ऐसे टॉपिक है जो आपको पढ़ने हैं, सिलेबस में तो नहीं दे रखी है, लेकिन हर बार चार पांच क्वेश्चन आते हैं इनके। कौन कौन से टॉपिक है, आयु है, प्रतिशत है, लाभ हानि है, ब्याज दर है, ठीक है। आयु, प्रतिशत, लाभ हानि, ब्याज दर, इनमें से चार पांच क्वेश्चन हर साल आते हैं, तो उसको भी पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जीके में कि जीके में हमें क्या पढ़ना है। देखो जीके थोड़ा सा विस्तार से आपको पता है एग्जाम नज़दीक आ चुकी है, तो जीके में आप मेरे हिसाब से पिछले पंद्रह सालों के पेपर प्लस नोट्स ये इतनी चीज़ें पढ़ लेना अगर मेरी मानो तो, क्योंकि अगर जीके अगर आप कंप्लीट करना चाहो ना तो छः महीने में भी आपका कंप्लीट नहीं होगा। साढ़े चार सौ के जो खंड है ना, ब सॉरी खंड ए स द, ये साढ़े चार सौ खंड तीन है, ये अलग साइड में कर दो, और जीके खंड ब है एक अलग साइड में कर दो। तो अगर हम जीके के देखें ना तो जीके सबसे ज़्यादा है इन तीन खंड से, इन तीन खंड को एक तरफ रख लो, जीके एक तरफ रख लो, जीके फिर भी आपका ज़्यादा रहेगा। इसलिए बोल रहा हूँ जीके में आपको सिर्फ नोट्स और पंद्रह साल के पेपर के क्वेश्चन है वो पढ़ने हैं, क्योंकि अगर वह पढ़ेंगे तो भी हमारे तीस क्वेश्चन जीके में राइट हो जाएंगे, अगर कंप्लीट पढ़ेंगे तो भी हमारे तीस ही राइट होंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको जीके में उनको पढ़ना है, ठीक है। तो नोट्स और जो आपके पंद्रह साल के पेपर है ये आपको व्हाट्सएप रूप में मिल जाएंगे। तो व्हाट्सअप नंबर है अभी मेरे नोट कर लो, नब्बे चौबीस इकतीस अड़चास अट्ठावन, इन पे मुझे Bstc स्टूडेंट के नाम से व्हाट्सअप मैसेज कर देना, मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। नब्बे चौबीस इकतीस अड़चास अट्ठावन, nine zero two four three one four eight five eight पे, ठीक है। उसके बाद जीके में देखो ये आप यहाँ पे क्या दे रखा है, एक सेकंड, जीके कहाँ पे गया, हाँ ये रहा। जीके में क्या दे रखा है, ऐतिहासिक पक्ष, राजनीतिक पक्ष, आर्थिक पक्ष, कला संस्कृति और साहित्य पक्ष, लोक जीवन, सामाजिक पक्ष, भौगोलिक पक्ष, पर्यटन पक्ष, यानी इतना आपका जीके आएगा। अगर हम मेन मेन बात करें तो जैसे ज्योग्राफी आ गई, पॉलिटिकल आ गई, हिस्ट्री आ गई, कल्चर आ गई, आर्ट एंड कल्चर हो गया, इकोनॉमिक्स हो गई, ये आपका जीके में आएगा, ठीक है। अब आप बोलोगे सर जी एक एक टॉपिक बताओ। देखो टॉपिक अगर हम टोटल जीके में जोड़े ना तो टोटल आपके टॉपिक जाएंगे यहाँ पे जीके में कम से कम बता रहा हूँ पचास के लगभग टॉपिक जाएंगे, ठीक है। तो फिर भी मैं नाम बता देता हूँ जीके में, और फिर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जीके में आपको कौन से पार्ट को ज़्यादा पढ़ना है, ठीक है। तो वीडियो है ना सिलेबस का, ये एकदम मेरे हिसाब से आपकी तैयारी है उसको शानदार बना देगा, ठीक है। तो जीके में देखो आपको पता है टॉपिक क्या है। एक तो सबसे पहले हम भूगोल में बात करें तो भूगोल में आपके टॉपिक है जैसे राजस्थान का परिचय हो गया, स्थिति हो गया, राजस्थान की स्थिति एवं विस्तार, राजस्थान का परिचय हो गया, ये एक टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद राजस्थान के भौतिक स्वरूप ये हो गया, उसके बाद राजस्थान की नदियाँ, जिले और राजस्थान की जलवायु, और उसके बाद आप मान के समझो राजस्थान की परियोजनाएं, राजस्थान में वन्य जीव अभ्यारण्य और राजस्थान में की ग्रामीण एवं शहरी स्थानीय व्यवस्था और राजस्थान की चिकित्सा, और उसके बाद राजस्थान के उद्योग, राजस्थान के खनिज संसाधन और ऊर्जा और राजस्थान में पर्यटन, ये आपके ज्योग्राफी में दस बारह मेन मेन टॉपिक है, ठीक है, इनको पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद कल्चर में आपको क्या पढ़ना है, कला संस्कृति में मेन मेन टॉपिक कौन सी है। कला संस्कृति में आप मान के समझो राजस्थान के त्यौहार, राजस्थान के प्रमुख मेले, धार्मिक संत संप्रदाय, लोक देवता, लोक देवियाँ, राजस्थान में जनजातियाँ, राजस्थान के लोक नृत्य, लोक नाट्य, लोक संगीत, राजस्थान की चित्रकला, राजस्थान की हस्तकला, ये है ना, ये आपके कल्चर में सात आठ मेन टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद हिस्ट्री में आपको क्या पढ़ना है, हिस्ट्री में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, राजस्थान का इतिहास, राजस्थान के प्रमुख स्रोत, राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन और जनजागरण आंदोलन, ठीक है, स्वतंत्रता आंदोलन, राजस्थान का एकीकरण, ये आपको हिस्ट्री में पढ़ना है, ठीक है। पॉलिटिकल में आपको क्या पढ़ना है, पॉलिटिकल में आपको एक तो पढ़ना है सहकारी आंदोलन हो गया, राजस्थान में न्यू कल्याण, न्यू कल, न्याय व कल्याण योजनाएं, स्वास्थ्य कार्यक्रम और आर्थिक आंदोलन, ये इस हिसाब से आपको पॉलिटिकल में पढ़ना है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जीके में किस पार्ट को ज़्यादा पढ़ना है, क्योंकि मैंने बताया था कि मैं आपको बताऊंगा कि किस पार्ट को ज़्यादा पढ़ना है। देखो जीके में मेन पार्ट कौन से, मेन चार ही पार्ट है, ठीक है। सिलेबस को वैसे मत देखना, ऐसे मत देखना, ये है ना, इसको मत देखो, मैं बता रहा हूँ ये मेन चार पार्ट कौन से, इनमें से ही आते हैं हर साल प्रश्न। चार पार्ट मेन है। एक तो आपका है भौगोलिक पक्ष यानी भूगोल, ज्योग्राफी पार्ट है, ये जीके में इंपॉर्टेंट है। एक आपका है ऐतिहासिक पक्ष यानी हिस्ट्री, ठीक है। एक आपका है पॉलिटिकल राजनीतिक पक्ष यानी राजनीति, ठीक है। एक आपका है कला संस्कृति यानी कल्चर, आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, कला संस्कृति। तो ये चार टॉपिक जीके में, सॉरी चार पार्ट ये जीके में मेन है, ठीक है। तो इन चार पार्ट में से आपको ज़्यादा क्या पढ़ना है, आपको पता है जीके के पचास क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, पचास क्वेश्चन आएंगे। आपको ये बात कोई नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूँ कि जीके में पचास क्वेश्चन है वो कहाँ कहाँ से आएंगे। देखो कौन कौन से पार्ट आएंगे, कौन कौन से पार्ट से आएंगे वो बता रहा हूँ। देखो जीके में पचास क्वेश्चन आएंगे तो सबसे पहले आपको पता है भूगोल, भूगोल में कितने क्वेश्चन आएंगे, भूगोल से राजस्थान की भूगोल है ना, उससे कितने क्वेश्चन आएंगे। जियोग्राफी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ भूगोल, क्या नाम लिख देता हूँ, भूगोल। भूगोल से आपके जीके के पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखना ये बात आपको कोई नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूँ। और कला संस्कृति से कितने आएंगे, कला संस्कृति से, कला संस्कृति से आपके प्रश्न आएंगे पंद्रह, ठीक है। और रा आपकी जो इतिहास है, राजनीति नहीं, पर सबसे पहले हम इतिहास को देखेंगे। इतिहास से कितने प्रश्न आएंगे, इतिहास से, इतिहास से आपके आएंगे सात प्रश्न, ठीक है। राजनीति यानी पॉलिटिकल से कितने प्रश्न आएंगे, पॉलिटिकल से आपके तीन प्रश्न आएंगे, यानी पच्चीस पंद्रह चालीस सात सैंतालीस तीन पचास, इस हिसाब से आपके जीके के आएंगे। तो सबसे ज़्यादा हमें किसको पढ़ना है, सबसे ज़्यादा भूगोल को पढ़ना है, क्योंकि अगर हम भूगोल में सिर्फ राजस्थान जीके में भूगोल को कंप्लीट कर लेते हैं ना, तो हमारा पचास परसेंट जीके कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि पच्चीस क्वेश्चन, पचास में से पच्चीस क्वेश्चन, पचास परसेंट पेपर में आपकी भूगोल आएगी। तो भूगोल को ज़्यादा पढ़िए। उसके बाद आप कला संस्कृति को पढ़िए, क्योंकि उसके पंद्रह प्रश्न आएंगे। अगर आप इन दोनों को पढ़ लेते हो ना, इन दोनों को पढ़ लेते हो ना, तो आपके चालीस क्वेश्चन आएंगे इन दोनों के, ठीक है। इन दोनों के चालीस क्वेश्चन आएंगे तो आपके आराम से पैंतीस क्वेश्चन राइट हो जाएंगे। सौ नंबर आपके सीधे बन जाएंगे जीके में, डेढ़ सौ में से सौ नंबर, ओनली दो महीने तैयारी करके जीके में सौ नंबर लाना डेढ़ सौ में से, बहुत बड़ी बात है। हर बार जीके जिसके साढ़े चार सौ नंबर आते हैं ना, उसके भी जीके में सत्तर अस्सी नंबर आते हैं, लेकिन आपके सौ नंबर आएंगे। आप कला संस्कृति भूगोल दो को ही पढ़ लेना, क्योंकि चालीस पचास में से अकेले चालीस क्वेश्चन यहाँ से आएंगे, ठीक है। उसके बाद इतिहास में आप क्या पढ़ें, इतिहास में देखो मैं बता रहा हूँ सात क्वेश्चन आएंगे, यानी बीस बाईस नंबर का इतिहास आएगा। इतिहास में मैं आपको पांच टॉपिक बता रहा हूँ, ये पांच टॉपिक पढ़ लेना। पांच टॉपिक कौन कौन से पढ़ लेना, राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलन है उसको पढ़ लेना, एकीकरण को पढ़ लेना, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को पढ़ लेना, तीन हो गया, एक सभ्यता को पढ़ लेना, चार हो गया, और एक आप पढ़ लेना जो जनजाति जागरण जागरण है ना, जनजाति जागरण आंदोलन, ठीक है, इसको पढ़ लेना। ये पांच टॉपिक है, इनको मेन पढ़ लेना, ठीक है। चार तो एकदम मोस्ट है, प्रजामंडल मोस्ट है, एकीकरण मोस्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मोस्ट है और सभ्यता मोस्ट है। इन चार को तो पढ़ कर ही जाना, इनमें से क्वेश्चन आ जाएगा। और इसके अलावा हिस्ट्री में आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, कुछ भी शासक वगैरह कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि साथ ही प्रश्न आएंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको जीके को तैयार करना है। अब बात कर लेते हैं हमारा पार्ट नंबर छः है, यानी शिक्षण अभिक्षमता, इसको तो इसमें देखो आप विस्तार से सिलेबस क्या है। इस बार देखो हर साल क्या होता था, हर बच्चे के दो हज़ार इक्कीस तक, दो हज़ार इक्कीस तक क्या होता था, हर साल हर बच्चे के सौ प्लस नंबर आते थे इसमें, क्योंकि इसमें क्या होता था कि तीन दो एक का सिस्टम होता था, तीन दो एक, यानी ये चार ऑप्शन है, ठीक है। ये कितने ऑप्शन है, मान लो ये चार ऑप्शन है, ए बी सी और डी, ये चार ऑप्शन है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए में तीन नंबर दिए जाते थे, बी में दो, सी में एक और डी में जीरो, यानी तीन ऑप्शन में नंबर मिलते थे। तो बच्चे को हर साल सौ प्लस नंबर मिलते थे, लेकिन दो हज़ार बाईस में इस सिस्टम को हटा दिया, दो हज़ार बाईस में इस सिस्टम को हटा दिया, तो आपको पता है तेईस में भी इस सिस्टम को हटाया जाएगा, ठीक है। तेईस में भी ये सिस्टम आपका लागू नहीं होगा, ठीक है। तो आप मान के समझो शिक्षण अभिरुचि को भी आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। शिक्षण अभिरुचि में ज़्यादा टॉपिक नहीं है, एक बार देख लो, मैं आपको बता देता हूँ। एक तो है सामाजिक परिपक्वता, ठीक है, ठीक है, एक आपकी यहाँ पे शिक्षण अधिगम है, नेतृत्व गुण है, सृजनात्मक है और मूल्यांकन है, सामाजिक संवेदनशीलता है और व्यावसायिक अभिवृत्ति है, संप्रेषण है, ये आपके मेन टॉपिक है, ठीक है। लेकिन आप इनमें देखो मैं चार टॉपिक बता रहा हूँ शिक्षण अभिरुचि में, इनको पढ़ लेना, अगर ज़्यादा नहीं पढ़ते हो तो इनको पढ़ लेना। एक तो, तो नेतृत्व को पढ़ लेना, एक संप्रेषण को पढ़ लेना, एक आप पढ़ लेना यहाँ पे शिक्षण अधिगम को पढ़ लेना, एक नेतृत्व गुण को पढ़ लेना, इन चार को पढ़ लेना, ठीक है। आपके आराम से प्रश्न है वो राइट हो जाएंगे, ठीक है। और इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना, पॉजिटिव सोचना, ठीक है, पॉजिटिव सोचना ज़्यादा से ज़्यादा, उसमें क्या हो जाएगा आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। और एक इसमें आपको पता है, आपसे कोई भी बुक आपके पास, अगर आपके पास लक्ष्य की है, आरबीडी की है, अगर आपके पास फर्स्ट रैंक की है या फिर राय की है, किसकी भी है ना, तो उसमें से आपको पता है शिक्षण अभिरुचि की आपके लगभग ज़्यादा से ज़्यादा आपको पचासी पेज मिलेगी। शिक्षण अभिरुचि आपकी पचासी पेज की मिलेगी। जीके रीजनिंग हिंदी है, ये तो आपको सौ जीके तीन सौ पेज का मिल जाएगा, रीजनिंग दो सौ ढाई सौ की मिल जाएगी और हिंदी सौ की मिल जाएगी। लेकिन शिक्षण अभिरुचि एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको ओनली फॉर पचास पेज का मिलेगा, यानी इंग्लिश से भी कम मिलेगा। तो शिक्षण अभिरुचि को आपके जो पचास पेज है ना, चाहिए आपके पास कोई भी बुक है उस बुक से पढ़ लेना, ठीक है, एक बार उसको पढ़ लेना, तो आपकी सौ में से सॉरी डेढ़ सौ में से सौ एक सौ बीस नंबर आराम से आ जाएंगे, ठीक है। और हर साल की तरह एक सौ चालीस एक सौ तीस तो नंबर नहीं आएंगे, क्योंकि इस बार तीन दो एक का सिस्टम नहीं है, ठीक है। लेकिन मैंने बताया उस हिसाब से आपको पढ़ लेना है। उसके बाद देखो आपका सब्जेक्ट है ऑप्शन नंबर जो खंड ए बे ए बी ए ब स है, ये तो कंप्लीट हो गया। उसके बाद खंड नंबर द है, ठीक है। खंड नंबर द को मैंने समझा दिया आपको। तो खंड नंबर द में देखो आपको क्या करना है, खंड नंबर द में अब आपके पास इंग्लिश है। देखो इंग्लिश, इंग्लिश में सिलेबस तो देख लो आप विस्तार से, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ये आपके आपका यहाँ पे जैसे टेंस हो गया, ठीक है, सेंटेंस हो गया और एंटोनियम्स हो गया, सेंटोनियम्स ये वगैरह है ना, ये आपके आते हैं, एंटोनियम्स आ गए, ठीक है, आर्टिकल्स है, टेंस है, प्रीपोजिशन है, ठीक है, और आपके टेंस है, इस हिसाब से आपके आएंगे, ठीक है। तो इसमें देखो मैं आपको एक मेन बात बता देता हूँ, ठीक है। अगर आप इंग्लिश को पढ़ना चाहो तो पढ़ लो, अगर आप नहीं भी पढ़ते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको पता है अभी हमारे पास काफ़ी कम से, आप मान के समझो हमारे पास पचास दिन है, मान लो उदाहरण के लिए मान लो पचास दिन है, तो पचास दिन है तो हमारे पास बाकी के सब्जेक्ट है, अगर हम उनको पढ़ते हैं तो हमारे नंबर है वो अच्छे आएंगे, क्योंकि इंग्लिश है वो सबसे कम छोटा सा सब्जेक्ट है, सबसे कम क्वेश्चन इंग्लिश के आएंगे, ठीक है, और बाकी है ना उनके ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे। तो इंग्लिश में हमें ध्यान नहीं देना है, इंग्लिश की जगह हमें हिंदी, रीजनिंग, जीके, शिक्षण, इन पे ध्यान देना है। इंग्लिश आपको पता है सौ में से सत्तर परसेंट विद्यार्थियों की वीक ही होती है, ठीक है, सत्तर परसेंट विद्यार्थियों की वीक ही होती है, और स्ट्रॉन्ग तो सिर्फ तीस परसेंट की होती है इंग्लिश। तो देखो अगर आप इंग्लिश को पढ़ना चाहो तो पढ़ लो भाई, ठीक है, अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ लो, अगर आप पढ़ोगे ना फिर भी आपके बीस में से इंग्लिश में सा आठ क्वेश्चन ही राइट होंगे, ठीक है। कितने क्वेश्चन हाईएस्ट आप मान लो दस, बीस में से अगर आप पढ़ोगे ना तो दस ही क्वेश्चन राइट होंगे।
आप 20 में से 15 या फिर 17 18 15 से 18 क्वेश्चन आप कभी भी राइट नहीं कर पाओगे, चाहे आप कितना भी छह महीने भी पढ़ लोगे ना इंग्लिश को, फिर भी आप 20 में से 15 या फिर 18 क्वेश्चन कभी भी राइट नहीं कर पाओगे, ठीक है। आपके हाईएस्ट 10 क्वेश्चन राइट होंगे। अगर आप नहीं भी पढ़ के जाओगे ना इंग्लिश, तो भी आपके 20 में से 7 या फिर 8 क्वेश्चन राइट हो जाएंगे। कैसे होंगे मैं आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना है, जैसे आपके 20 क्वेश्चन आएंगे इंग्लिश में, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये मान लो 20 क्वेश्चन है, ठीक है। तो उन सभी में आपको क्या करके आ जाना है, बी बी करके आ जाना है, या तो बी बी करके आ जाना या फिर ए ए करके आ जाना। सभी में अगर आप ए ए करके आते हो तो पूरे 20 क्वेश्चन में ए ए करके आ जाना, अगर आप बी बी करके आते हो तो पूरे 20 क्वेश्चन में बी बी कर, करके आ जाना, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपके 20 में से 7 से 8 क्वेश्चन आराम से राइट हो जाएंगे, ठीक है। यानी 20 नंबर बन जाएंगे आपके, 60 में से 20 नंबर बिना पढ़े 20 नंबर, यानी 7-8 क्वेश्चन 20 में से 7-8 क्वेश्चन बिना पढ़े इंग्लिश में। और आपको क्या चाहिए, अगर आप पढ़ोगे तो भी आपके 10 ही क्वेश्चन राइट होंगे। तो मेरे हिसाब से मत पढ़ना, इस हिसाब से आपको इंग्लिश को कवर करना है, ठीक है। उसके बाद अगर आप संस्कृत लेते हो तो संस्कृत में आपकी देखिए क्या है, स्वर व्यंजन, ठीक है, उच्चारण स्थान, शब्द रूप और धातु रूप, लट लकार, लोट लकार और उपसर्ग प्रत्यय, इस हिसाब से तत्पुरुष, द्विगु, समास, ऐसे आपका क्या आएगा, संस्कृत में सिलेबस आएगा, ठीक है। अगर आप संस्कृत लेना चाहते हो तो संस्कृत में आप इस हिसाब से पढ़ लेना, ये आपका सिलेबस है, ठीक है। अगर आप हिंदी से करना चाहते हो, क्योंकि 70% हिंदी से ही करते हैं, तो हिंदी में आप सिलेबस देख लो क्या है, शब्द ज्ञान, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, शब्द युगम, युगम शब्द, वाक्य विचार, शुद्धिकरण, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, मुहावरे, कहावतें, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द। यानी हिंदी की मैं आपको टॉपिक बताऊं मेन मेन पढ़नी योग्य, तो आप एक तो पढ़ लेना संधि, एक पढ़ लेना उपसर्ग, एक पढ़ लेना आप समास, एक पढ़ लेना प्रत्यय, एक पढ़ लेना पर्यायवाची शब्द, एक पढ़ लेना मुहावरे, एक पढ़ लेना शुद्ध शब्द, एक पढ़ लेना उपशब्द, सॉरी, एक पढ़ लेना शुद्ध शब्द, एक पढ़ लेना अशुद्ध शब्द, यानी 8 से 9 टॉपिक है ना, ये पढ़ लेना, ठीक है। इनमें से आपकी क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। तो संस्कृत अगर आप देख लेना चाहते हो तो संस्कृत का सिलेबस ये है, अगर आप हिंदी लेना चाहते हो तो हिंदी का सिलेबस आपका ये है, ठीक है। दोनों में सेम ही है लगभग लगभग, क्योंकि समास दोनों में आएगा, संधि दोनों में आएगी, उपसर्ग दोनों में आएगा, प्रत्यय दोनों में आएगा, और कहावतें मुहावरे दोनों में आएंगे, और लोकोक्तियाँ है ये भी दोनों में आएंगी, शुद्ध शब्द अशुद्ध शब्द ये भी दोनों में आएगा। दोनों का सिलेबस सेम है, बस लैंग्वेज चेंज है। अगर आप सिलेबस देखो तो दोनों का लगभग सेम ही मिलेगा, तो इस हिसाब से आपको करना है, ठीक है। संस्कृत देखो यहाँ पे लिख रखा है ना, केवल प्रारंभिक शिक्षा में डिप्लोमा डीएलडी संस्कृत पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों के लिए संस्कृत है, ठीक है। अगर आप हिंदी लेना चाहते हो सामान्य वाले तो हिंदी ले लेना, और अगर आप संस्कृत वाले संस्कृत लेना चाहते हो तो संस्कृत ले लेना, ठीक है। दोनों का सिलेबस आप देख लो इस हिसाब से रहने वाला है, ठीक है। तो मैंने कंप्लीट सिलेबस आपको Bstc का बता दिया है, किस हिसाब से आपकी सिलेबस रहने वाला है, कौन सा सब्जेक्ट है, कितने क्वेश्चन आएंगे, डिटेल से सिलेबस बताइए, किस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ना है, कौन से टॉपिक को पढ़ना है, सब चीज़ें आपको मैंने बता दी है। देखो सिलेबस सब आप कहीं पे भी वीडियो देख लो, सिलेबस आपको सात से आठ मिनट में बता दिया जाता है, लेकिन मैंने यहाँ पे आधे घंटे लगाए हैं, यानी तीस मिनट आपके लिए लगाए हैं। किस लिए लगाए हैं? क्योंकि मैंने विस्तार से समझाया है और ये भी बताया कि कौन से सब्जेक्ट, कौन से टॉपिक को पढ़ना है, कौन से को नहीं पढ़ना है, वो भी बताया है, ठीक है। किसमें ज़्यादा क्वेश्चन आती है वो भी बताया है। तो वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपको पंद्रह सालों के नोट्स, सॉरी पंद्रह सालों के पेपर और नोट्स चाहिए तो नब्बे चौबीस इकतीस अड़तालीस पे मुझे व्हाट्सअप मैसेज कर देना। नंबर एक बार वापस नोट कर लो, ठीक है। नंबर एक बार वापस नोट कर लो, nine zero two four three one four eight five eight, नब्बे चौबीस इकतीस अड़तालीस इक्यावन, ठीक है। Bstc स्टूडेंट के नाम से मैसेज कर देना। और मैं भी इस बार Bstc की तैयारी कर रहा हूँ, तो मेरे हिसाब से जितनी भी मेरी क्लासेज लगाऊंगा, मेरे पास जितना भी कंटेंट है उसकी मैं आपके पास क्लासेज लगाऊंगा, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो धन्यवाद, बने रहिए चैनल के साथ, धन्यवाद, thank you. Like share subscribe, study alert, study alert के साथ बने रहिए, धन्यवाद, thank you.